Jharkhand news में आपका स्वागत है। चलिए जानते हैं सुबह से लेकर शाम तक की तमाम बड़ी खबरों को। इससे पहले आप Jharkhand के किस जिले से news को देख रहे हैं, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। साथ ही डेली अपडेट रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूले। आज का लाइक एम 500 है, उम्मीद करते हैं आप इसे जरूर पूरा करेंगे। Jharkhand में कोरोना के सैंतालीस सौ तिरपन मरीज मिले, आठ की मौत, एक्टिव केस इकतीस हजार के करीब। Jharkhand में कोरोना के सैंतालीस सौ तिरपन मरीज मिले हैं, जो Ranchi से बारह सौ अड़सठ, पूर्वी सिंहभूम बारह सौ अस्सी, बोकारो एक सौ इक्यानवे, हजारीबाग तीन सौ इक्कीस, धनबाद एक सौ तिरासी, रामगढ़ चौरासी, पश्चिमी सिंहभूम एक सौ नब्बे, कोडरमा नौ, पलामू एक सौ तिरसठ, देवघर दो सौ उनतीस, गुमला संतावन, गिरिडीह उनतीस, खूंटी बत्तीस, लातेहार सोलह, सिमडेगा बयालीस, सरायकेला खरसावां पचपन, गढ़वा उनसठ, लोहरदगा साठ, चतरा एक सौ छः, गोड्डा अंठावन, जामताड़ा छियालीस, dumka एक सौ इकहत्तर, साहेबगंज छप्पन, पाकुड़ से अड़तालीस मरीज मिले हैं। बता दें Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या इकतीस हजार के करीब पहुंच चुकी है। Jharkhand के जिलों में एक्टिव केस इस प्रकार हैं। Ranchi ग्यारह हजार पाँच सौ साठ, पूर्वी सिंहभूम छः हजार छः सौ उनतीस, बोकारो एक हजार दो सौ चौंतीस, हजारीबाग चौदह सौ निन्यानवे, धनबाद सात सौ सत्तर, रामगढ़ तेरह सौ सड़सठ, पश्चिमी सिंहभूम नौ सौ बीस, कोडरमा पाँच सौ इकसठ, पलामू सात सौ छियालीस, देवघर एक हजार ग्यारह, गुमला तीन सौ पैंसठ, गिरिडीह एक सौ चौंतीस, खूंटी चार सौ निन्यानवे, लातेहार दो सौ इकतालीस, सिमडेगा चार सौ सत्रह, सरायकेला खरसावां चार सौ आठ, गढ़वा तीन सौ छियालीस, लोहरदगा चार सौ पच्चीस, चतरा छः सौ उनचास, गोड्डा तीन सौ दो, जामताड़ा तीन सौ इकतालीस, dumka पाँच सौ नब्बे, साहिबगंज दो सौ तीन और पाकुड़ में एक सौ उनचालीस मरीज एक्टिव हैं। Jharkhand में मुर्गी पालन के लिए लेनी होगी पर्यावरण की स्वीकृति। पोल्ट्री की फार्मिंग करने वालों को अब पर्यावरण स्वीकृति लेनी होगी। बता दें केंद्रीय प्रदूषण नियंत्रण बोर्ड ने इससे संबंधित गाइडलाइन से राज्यों के प्रदूषण बोर्ड को अवगत कराया है। बोर्ड ने तय किया है कि जहां एक साथ पच्चीस हजार से अधिक पोल्ट्री की फार्मिंग हो रही है, वैसे यूनिट को कंसेंट टू एस्टेब्लिशमेंट और कंसेंट टू ऑपरेट लेना होगा। बता दें ऐसी इकाइयों पर वाटर एक्ट उन्नीस सौ चौहत्तर एंड एयर एक्ट उन्नीस सौ इक्यासी लागू होगा। सीपीसीबी नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के आदेश के बाद एक जनवरी 2023 से 5000 से अधिक पोल्ट्री रखने वालों पर भी सीटीओ और सीटीसी लागू करेगा। बता दें इसके लिए सभी राज्यों को तैयार रहने को कहा गया है। Jharkhand में छोटे बच्चे भी होने लगे कोरोना संक्रमित, पंद्रह हुए भर्ती। बढ़ते कोरोना संक्रमण के बीच राज्य में अब छोटे बच्चे भी कोरोना की चपेट में आने लगे हैं। बता दें एक सप्ताह के अंदर ही पंद्रह बच्चे अस्पताल पहुंच गए हैं। राजधानी में रिम्स और रानी अस्पताल में कुल पंद्रह संक्रमित बच्चों का इलाज चल रहा है। बता दें संक्रमित बच्चों में छह माह का एक बच्चा भी शामिल है। उल्लेखनीय है कि दूसरी लहर के दौरान एक सौ उनचालीस बच्चे के संक्रमण होने की बात सामने आई थी। विशेषज्ञ डॉक्टरों का कहना है कि राज्य में कोरोना का फैलाव बारह दिनों में तेजी हुआ है। एक सप्ताह के भीतर ही बच्चे लगातार वायरस की चपेट में आए हैं।
Jharkhand के लोग आरटीपीसीआर जांच के लिए प्राइवेट लैब को दे रहे चार सौ रुपये। आरटीपीसीआर जांच किट पचास रुपये में उपलब्ध हो गई है। इसके बाद भी राज्य में जांच के नाम पर चार सौ रुपये लिए जा रहे हैं। बता दें, आईसीएमआर के डीजी बलराम भार्गव ने स्वास्थ्य मंत्रालय के ट्वीट पर यह जानकारी साझा की है। उन्होंने बताया है कि सरकार के अधिकृत पोर्टल जेम पर 2000 से ज़्यादा आरटीपीसीआर किट के प्रोडक्ट हैं, जिनकी कीमत पचास रुपये है। ये सभी आरटीपीसीआर से अधिकृत हैं। देश में कई जगह अब मात्र एक सौ पचास रुपये में आरटीपीसीआर जांच हो रही है। ऐसे में यह सवाल उठ रहा है कि Jharkhand में लोगों को जांच के नाम पर ज़्यादा पैसों का भुगतान कब तक करना पड़ेगा। Jharkhand में सत्रह से मौसम रहेगा साफ। Jharkhand में मौसम का मिजाज बिगड़ गया है। बता दें, हर दिन बारिश हो रही है। बुधवार को Ranchi समेत राज्य के कई जिलों में बारिश हुई। बता दें, Ranchi में बारिश के साथ ओलावृष्टि भी हुई है। मौसम विभाग ने अगले पाँच दिनों तक मौसम का मिजाज ऐसे ही रहने का अनुमान लगाया है। बता दें, मौसम केंद्र ने तेरह जनवरी को राज्य के दक्षिणी भाग यानी पूर्वी और पश्चिमी सिंहभूम, सरायकेला, खरसावां और सिमडेगा के अलावा मध्य भाग Ranchi, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी और रामगढ़, वहीं उत्तरी भाग धनबाद, देवघर, dumka, गिरिडीह, गोड्डा, जामताड़ा, पाकुड़ और साहिबगंज में हल्के से मध्य दर्ज की बारिश होने की संभावना जताई है। सिमडेगा मॉब लिंचिंग मामले में सीआईडी व आईजी करेंगे जांच। राज्यपाल रमेश बैस ने सिमडेगा जिला अंतर्गत कोलेबिरा में मॉब लिंचिंग के शिकार संजू प्रधान की मौत मामले में बुधवार को डीजीपी नीरज कुमार सिन्हा को राजभवन तलब किया है। बता दें, राज्यपाल ने घटना की निंदा करते हुए इसे पीड़ादायक कहा। साथ ही डीजीपी से अब तक की गई कार्रवाई की जानकारी ली। बता दें, राज्यपाल ने डीजीपी को शीघ्र कार्रवाई करने का निर्देश दिया है। कोलेबिरा थाना के अंतर्गत बेसरा जरा गांव में चार जनवरी को भीड़ ने भाजपा कार्यकर्ता संजू प्रधान को जिंदा जलाकर मार डाला था। पलामू दरोगा आत्महत्या मामला में परिजनों ने लगाया साजिश हत्या का आरोप। पलामू के नवा बाजार थाना के निलंबित दरोगा लालजी यादव की मौत के बाद उनके परिजन ने उसे साजिश के तहत की गई हत्या बताया है। मामले में पलामू एसपी, डीटीओ और एसडीपीओ पर कार्रवाई की मांग की है। मृत दरोगा के छोटे भाई संजीव कुमार यादव ने आरोप लगाया कि उनके भाई दबाव में थे। डीटीओ व एसडीपीओ के कहने पर एसपी ने अकारण कार्रवाई की। उनके भाई पर उगाही करने का दबाव था, जिसके लिए वह तैयार नहीं थे। निलंबन मुक्त करने के लिए राशि मांगी जा रही थी, जिससे लालजी यादव हताश थे। साजिशन उनकी हत्या की गई है। फर्जी जन्म मृत्यु प्रमाण पत्र मामले में गृह मंत्रालय की मदद से पहुंची पुलिस। Ranchi के सदर अस्पताल की लॉगिन से पिछले दिनों जारी किए गए फर्जी जन्म प्रमाण पत्र और मृत्यु प्रमाण पत्र के तार यूपी और बिहार के शातिरों से भी जुड़ रहे हैं। बता दें, Ranchi के लोअर बाजार थाना पुलिस ने इस मामले में उत्तर प्रदेश के कुशीनगर निवासी मेराज अंसारी को गिरफ्तार किया है। पुलिस के अनुसार मेराज और गोपालगंज निवासी सपना नाम की युवती इस पूरे फर्जीवाड़े के रैकेट के मास्टरमाइंड हैं। देश के कई राज्यों में उन्होंने अपना नेटवर्क फैला रखा है। पुलिस सपना और गिरोह के अन्य सदस्यों की तलाश कर रही है।
राष्ट्रीय खेल घोटाले में मधुकांत पाठक पर जल्द होगा आरोप गठन। चौंतीसवें राष्ट्रीय खेल घोटाले के आरोपित नेशनल गेम्स ऑर्गेनाइजेशन कमेटी के कोषाध्यक्ष मधुकांत पाठक की ओर से दाखिल डिस्चार्ज याचिका पर सुनवाई हुई। सुनवाई के बाद एसीबी के विशेष न्यायाधीश प्रकाश झा की अदालत ने उनकी याचिका पर खारिज कर दी है। अब जल्द ही मधुकांत पाठक के खिलाफ आरोप गठन के बिंदु पर सुनवाई होगी। तंबाकू कंपनियों की तस्करी से Jharkhand की अर्थव्यवस्था को नुकसान। Global adult tobacco survey report के अनुसार देश में लगभग 27 करोड़ वयस्क तंबाकू का उपयोग कर रहे हैं, जिनमें से 20 करोड़ वयस्क खैनी, गुटखा और पान मसाला सहित चबाने वाले तंबाकू उत्पादकों का उपयोग कर रहे हैं। बता दें, देश में कैंसर से मरने वालों की संख्या 40 प्रतिशत है। Jharkhand सरकार ने पान मसाला के सभी ब्रांड के नमूनों की जांच कराई थी, जिसमें मैग्नीशियम कार्बोनेट और निकोटीन की मात्रा पाई गई थी, जो स्वास्थ्य के लिए खतरनाक है। इसके बाद Jharkhand में गुटखा प्रतिबंध कर दिया गया। इसे लेकर Jharkhand हाईकोर्ट ने भी आदेश दिया था कि Jharkhand में पूर्ण रूप से गुटखा पर प्रतिबंध लगाया जाए, लेकिन अभी भी गुटखा का कारोबार जारी है। गुमला जेल में शराब चिकन मामला। गुमला जेल में कुख्यात गैंगस्टर सुजीत सिन्हा एवं अन्य अपराधियों द्वारा पार्टी मनाने के वायरल वीडियो मामले में बीते मंगलवार को सदर एसडीओ रवि आनंद और मुख्यालय डीएसपी प्राण रंजन कुमार ने जांच कर बुधवार को रिपोर्ट उपायुक्त को सौंप दी है। रिपोर्ट में जेल प्रबंधन की संलिप्तता उजागर हुई है। रिपोर्ट के अनुसार दिन के उजाले में ही पार्टी मनाई गई थी। जेल में शराब, चिकन और खाने पीने के सामान के साथ डेढ़ लाख रुपए भी पहुंचे थे। Jharkhand में दूसरी डोज के टीकाकरण का आंकड़ा 50 प्रतिशत के पार। Jharkhand में 18 वर्ष से अधिक आयु के आधे वयस्कों को दोनों डोज का टीका हो चुका है। बता दें, मंगलवार को Jharkhand में दूसरी डोज के टीकाकरण का आंकड़ा 50 प्रतिशत पार कर गया। Jharkhand के नौ जिले में 50 प्रतिशत या इससे अधिक वयस्कों को दोनों डोज का टीका लग चुका है, जिसमें पूर्वी सिंहभूम सबसे आगे है। बता दें, यहाँ उनहत्तर प्रतिशत वयस्कों को दोनों डोज का टीका लग चुका है। इसके अलावा बोकारो, dumka, हजारीबाग, खूंटी, पलामू, रामगढ़, Ranchi तथा सिमडेगा में भी 50 प्रतिशत या इससे अधिक वयस्कों को दोनों डोज का टीका लग चुका है। Jharkhand की Hemant सरकार खुद बेचेगी शराब। Jharkhand सरकार प्रदेश में शराब की बिक्री में फिर से पुरानी नीति पर अमल करने की ओर आगे बढ़ रही है। बता दें, इसमें शराब की बिक्री और वितरण में Jharkhand state beverage corporation limited शामिल हो सकती है। पूर्व में बेवरेज कॉरपोरेशन का एकाधिकार खत्म करते हुए Jharkhand सरकार ने नई नीति लागू की थी, जिसमें जिलावार एजेंसियों का चयन करते हुए वितरण का अधिकार दिया गया था। अधिकारियों के मुताबिक इससे राजस्व की क्षति हो रही थी। इसे देखते हुए सरकार ने छत्तीसगढ़ मॉडल को अंगीकार करने का निर्णय किया है। बता दें, Jharkhand सरकार के निर्देश पर अधिकारियों के एक उच्च स्तरीय दल ने इस नीति का अध्ययन कर रिपोर्ट सौंप दी है।
Jharkhand में बर्फबारी से बढ़ी ठिठुरन। Jharkhand में इस समय मौसम बेहद खराब चल रहा है। बारिश और बर्फबारी के कारण यहाँ ठंड काफ़ी बढ़ गई है। बता दें, कई दिनों से यहाँ धूप नहीं हो रही, आसमान में बादलों का डेरा है। कभी कभार कहीं कहीं तेज बारिश भी हो जा रही है, तेज हवाएं भी चल रही है। बता दें, बारिश और तेज हवाओं से ठिठुरन और बढ़ा दी है। मौसम विभाग ने कहा है कि गुरुवार को दिन भर आसमान में बादल छाए रहेंगे, दो या अधिक बार बारिश भी हो सकती है। अधिकतम तापमान इक्कीस डिग्री सेल्सियस जबकि न्यूनतम तेरह डिग्री सेल्सियस रहने की संभावना है। वहीं 14 जनवरी यानी शुक्रवार को भी आसमान में बादल छाए रहेंगे। शुक्रवार को भी प्रदेश के कई हिस्सों में दो या अधिक बार बारिश हो सकती है। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बगल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूले। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक अवश्य दें। Thank you.